घर के खाने की तो बात ही अलग होती है। अगर आप भी बनाना चाहते हैं बाज़ार से भी बेहतरीन chaat घर पे, तो मेरी इस वीडियो को आप एक बार पूरा ज़रूर देखें। मैंने बनाया है इमली की खट्टी मीठी चटनी और दही के साथ आलू की tikki chaat. तो चलिए मैं इस रेसिपी को आपको बनाकर दिखाती हूँ। तो सबसे पहले मैं बनाऊँगी मटर के छोले। इसके लिए मैंने प्रेशर कुकर में डाल दिया है तेल। तो तेल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ एक तेज पत्ता, साथ ही दो हरी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा। प्याज को मैंने बारीक बारीक काट लिया है। यहाँ पे मैंने लिया है पाँच से छः पीस छोटे साइज़ के प्याज और अब मैं इसे इसमें डाल देती हूँ। तो प्याज को मैं चलाते हुए लाल कर लूँगी। प्याज जो है वो लाल हो चुका है। तो अब मैं इसमें डालूँगी कुछ पिसे हुए मसाले, जिसमें मैंने लिया है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट दो बड़े चम्मच इसमें मैं डाल देती हूँ। तो मसालों को मैंने डालकर थोड़ा सा चला लिया है ताकि मसाले जो हैं वो जले नहीं। और इसमें मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा पानी, क्योंकि मैं इसमें डालूँगी थोड़े सूखे मसाले। तो सूखे मसालों में मैंने लिया है यहाँ पे आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधी चम्मच गोलकी पाउडर और एक चम्मच मैंने लिया है ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच हल्दी पाउडर। तो मैंने इसको इसमें डाल दिया है। अब इसे चला लूँगी मैं और थोड़ा सा पानी देकर दो से तीन मिनट मैं इसे अच्छे से भून लूँगी। तो मसाले जो है वो भून चुके हैं। अब मैं इसमें डालूँगी मटर। तो मटर को मैंने रात भर भिगो कर छोड़ दिया था पानी में। तो मटर जो है वो बहुत ही अच्छे से फूल चुके हैं। इसे मैं इसमें डाल देती हूँ। मटर मैंने यहाँ पे लिया है 700 ग्राम। तो मसालों में मैंने मटर को डाल दिया है और इसे एक मिनट मैंने चला लिया है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ नमक। टेस्ट के हिसाब से मैंने नमक डाल दिया है। तो नमक डालकर भी मैं इसे मिला लूँगी। अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी। तो पानी मैं थोड़ा ज़्यादा डालूँगी ताकि मटर जो है वो पकने में थोड़ा टाइम लेता है। तो मैंने इसमें ज़्यादा पानी डाल दिया है और कुकर का ढक्कन लगाकर मैं इसे 12 से 13 सीटी आने तक इसे पका लूँगी। साथ ही tikki बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आलू, उसे मैंने बॉईल कर लिया है और उसे गरम गरम ही मैंने मैश कर लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी नमक। तो टेस्ट के हिसाब से मैं नमक डाल देती हूँ इसमें और डाल दूँगी आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। तो नमक और हल्दी पाउडर देकर मैं आलू को मिक्स कर लूँगी। आलू जो है वो गर्म है अभी, तो इसे मैं चम्मच से मिक्स कर लेती हूँ। इसमें और मैं कोई मसाले को नहीं डालूँगी। तो ये देखिए मैंने आलू को नमक और हल्दी देकर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसका छोटा छोटा बॉल बनाऊँगी और उसे मैं tikki का शेप दे दूँगी इस तरह से। तो सारे आलू की tikki मैं बनाकर तैयार कर लूँगी इस तरह से। तो आलू की tikki जो है वो बनकर तैयार हो चुकी है। इसे मैं करूँगी फ्राई। तो इसे मैं डीप फ्राई नहीं करूँगी, इसे मैं पैन में ब्रश से थोड़ा सा तेल लगा लूँगी। उसके बाद मैं इसे tikki को मैं दोनों साइड से फ्राई कर लूँगी। तो तेल को मैंने पैन में लगा दिया है। अब मैं ये डाल देती हूँ उसमें एक एक करके tikki. तो एक साथ मैं सारे tikki को नहीं फ्राई करूँगी, छः से सात पीस मैं tikki इसमें डाल देती हूँ।
एक साइड मैंने पैन में तेल लगा लिया था, अब ब्रश से मैं tikki के ऊपर तेल लगा लेती हूँ। तो सारी tikki के ऊपर मैंने लगा लिया है तेल। दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पे aalu ki tikki को मैंने एक साइड से फ्राई कर लिया है। अब मैं इसे पलट लूँगी और दूसरे साइड से भी मैं इसे फ्राई कर लूँगी। तो सारी aalu ki tikki फ्राई हो चुकी है। सारी टिक्कियों को मैंने निकाल लिया है एक प्लेट में। तो chaat के लिए मैं बनाऊँगी यहाँ पे इमली की खट्टी मीठी चटनी। तो पैन को मैंने रख दिया है गैस पे। इमली को मैंने एक घंटे तक भिगोकर छोड़ दिया था। उसको मैंने अच्छे से उसका सारा पल्प निकाल लिया है और उसे चलनी से छान लिया है और उसमें थोड़ा सा दे दिया है पानी। तो इमली के पानी को मैंने डाल दिया है पैन में। तो इसमें उबाल आ चुका है तो इसमें मैं डालूँगी चीनी। तो मैंने बड़े चम्मच से आधा चम्मच इसमें चीनी को डाल दिया है। साथ ही मैं इसमें डालूँगी छोटी चम्मच से आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसे मिला लूँगी। इसमें जब उबाल आ जाएगा तब मैं इसमें डालूँगी आधी चम्मच नमक। तो यहाँ पे मैंने डाला है काला नमक, साथ ही मैंने डाला है थोड़ा सा सादा नमक और इसे मैं तीन से चार मिनट तक पका लूँगी। तीन चार मिनट पकने के बाद इमली की चटनी जो है वो बनकर तैयार हो चुकी है। तो खट्टी मीठी इमली की चटनी chaat में डालने से chaat का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब मैंने यहाँ पे काट लिया है हरी मिर्च, टमाटर, प्याज और धनिया की पत्ती को बिल्कुल बारीक बारीक मैंने इसे काटा है। तो देख लेती हूँ मैं छोले बनकर तैयार हुए कि नहीं। तो 12 से 15 सीटी आने तक मैंने छोले को पका लिया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ प्लेट में। अब आई है chaat बनाने की बारी। तो chaat मैं बनाकर आपको दिखाती हूँ। छोले को मैंने डाल दिया है प्लेट में। अब मैं इसमें डालूँगी aalu ki tikki. तो मैं इसमें डाल देती हूँ दो पीस aalu ki tikki. साथ ही मैंने जो प्याज, हरी मिर्च, धनिया की पत्ती और टमाटर को काटा था उसे भी मैं इसमें डाल देती हूँ। तो सबसे पहले मैं डाल दूँगी प्याज को, उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी कटे हुए टमाटर, साथ ही मैं डाल दूँगी हरी मिर्च। उसके बाद मैंने दही को अच्छे से फेंट लिया था। यहाँ पे मैंने ज़्यादा खट्टा दही नहीं इस्तेमाल किया है, हल्की खट्टी है ये दही। इसे मैं इसमें डाल देती हूँ। तो दही को मैंने इसके ऊपर से डाल दिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी सेव, नमकीन सेव है ये, इसे मैं इसमें डाल देती हूँ। तो इमली की जो चटनी मैंने तैयार की थी इसके ऊपर से मैं इसे डाल देती हूँ। इमली की खट्टी मीठी चटनी, दही और थोड़े से तीखे मसालों के साथ ये chaat जो है वो बनकर तैयार है। ये दिखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। आप भी एक बार इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो chaat बनकर तैयार है। अब मैं इसके ऊपर से थोड़ा सा छिड़क देती हूँ काला नमक को। तो ये chaat आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें।